Hello friends, welcome to Bollywood news और मैं हूं आपके साथ आपकी होस्ट और आपकी दोस्त नेहा रेड्डी। दोस्तों, स्ट्रीट डांसर 3डी के फ्लॉप होने के बाद वरुण धवन ने ठुकराई रेमो डिसूजा की अगली फिल्म। जी हां, हाल ही में वरुण धवन और रेमो डिसूजा की film street dancer three D release हुई थी जो बॉक्स ऑफिस पर असफल हो गई। फिल्म के निराशाजनक प्रदर्शन से वरुण धवन बेहद आहत है क्योंकि तीन साल से उन्होंने कोई बड़ी हिट फिल्म नहीं दी है और इस फिल्म से उन्हें बहुत ज्यादा उम्मीद थी। रेमो के लिए यह बात और भी ज्यादा चिंताजनक है क्योंकि उनकी असफल फिल्मों की हैट्रिक हो गई है। इसके पहले उनकी फ्लाइंग जट्ट और रेस थ्री भी असफल रही थी। अब रेमो को अगली फिल्म के लिए परेशानी हो रही है। रेमो ने अपनी अगली फिल्म वरुण धवन को लेकर ही प्लान की थी जो डांस बेस्ड है। सूत्रों के अनुसार वरुण ने इस फिल्म में काम करने से साफ तौर पर इनकार कर दिया है। वे रेमो के साथ अब काम नहीं करना चाहते हैं। रेमो ने स्ट्रीट डांसर 3डी बहुत ही खराब तरीके से बनाई है और वरुण को लग रहा है कि उनकी सारी मेहनत बेकार हो गई है। वरुण के इनकार से रेमो को करारा झटका लगा है और अब उन्हें अपनी अगली फिल्म को शुरू करने से कई तरह की परेशानियां होगी। अब शायद कोई भी बड़ा स्टार रेमो के साथ काम करना पसंद नहीं करेगा।